दोस्तों, पिछली वीडियो में हम चर्चा कर रहे थे कि डकैती की घटना होने पर विवेचक द्वारा कार्रवाई कैसे की जाए। उसी क्रम को हम आगे बढ़ाते हुए चर्चा कर रहे हैं कि विवे, डकैती के मुकदमे की विवेचना हेतु कार्य योजना कैसे बनाई जाए और इसकी क्या आवश्यकता है। घटनास्थल से शव को पोस्टमार्टम हेतु भेजने के पश्चात विवेचना हेतु कार्य योजना अवश्य बनानी चाहिए तथा क्षेत्राधिकारी महोदय से अनुमोदित कराना चाहिए। विवेचना की कार्य योजना को तैयार करने में निम्न बिंदु ध्यान में अवश्य रखना चाहिए, जैसे सूची बनानी चाहिए कि किन किन लोगों के कथन अंकित करने हैं, साथ ही किन किन संदिग्ध लोगों से पूछताछ करनी है, किन किन अभिलेखों को कब्जे में लेना है तथा किन किन थाना अभिलेखों का वर्कआउट हेतु अवलोकन करना है, किस विशेषज्ञ का अभिमत प्राप्त करना है, किस व्यक्ति के घर की तलाशी लेनी है इत्यादि। दोस्तों, इसके पश्चात विवेचक को साक्ष्य संकलन की कार्रवाई में मसरूफ होना चाहिए। साक्ष्य के संबंध में थोड़ा प्रकाश डालना चाहेंगे कि यह कितने प्रकार का होता है और इसकी क्या महत्ता न्यायालय में होती है। विशेष रूप से साक्ष्य प्रत्यक्ष साक्ष्य और अप्रत्यक्ष साक्ष्य या परिस्थितिजन्य साक्ष्य है। तत्पश्चात प्राथमिक व द्वितीयक साक्ष्य, इसको क्लासिफाइड किया गया है। मौखिक व दस्तावेजी साक्ष्य, वास्तविक साक्ष्य, मौलिक और श्रुत साक्ष्य, मनोकल्पित साक्ष्य। विवेचक को मुख्य रूप से विवेचना के दौरान निम्न साक्षियों का बयान यथासंभव शीघ्र दर्ज करना चाहिए, जैसे प्रत्यक्षदर्शी साक्षी, परिस्थितिजन्य साक्ष्य, मोटिव के साक्षी। प्रत्यक्षदर्शी साक्षी वे साक्षी हैं कि यदि घटना किसी देखे जा सकने वाले तथ्य के बारे में है तो वह ऐसे साक्षी का ही साक्ष्य होगा जो कहता है कि उसने उसे देखा है। यदि वह किसी सुने जा सकने वाले तथ्य के बारे में है तो वह ऐसे साक्षी का ही साक्ष्य होगा जो कहता है कि उसने उसे सुना है। यदि वह किसी ऐसे तथ्य के बारे में है जिसका किसी अन्य इंद्रिय द्वारा बोध हो सकता था, तो वह ऐसे साक्षी का ही साक्ष्य होगा जो कहता है कि उसने उसका बोध उस इंद्रिय द्वारा किया है।
इसी प्रकार परिस्थिति जन्य साक्षी। परिस्थिति जन्य साक्षी वे साक्षी हैं जो घटना को होते हुए अपनी आँखों से घटनास्थल पर मौजूद रहकर नहीं देखे हैं, परंतु ऐसी परिस्थितियों के साक्षी हैं जो अपराध घटित होने के संबंध में साक्ष्य के रूप में इशारा करती है। इसका विस्तृत विवरण साक्ष्य अधिनियम की धारा एक सौ छप्पन में दिया गया है। मोटिव के साक्षी। मोटिव के साक्षी वे साक्षी हैं जो घटना के कारण के संबंध में जानकारी रखते हैं तथा बताते हैं। इसका पूर्ण विवरण हेतुक व हेतु के लिए भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा क्रमशः सात व आठ में दिया गया है, अवलोकन किया जा सकता है। अब गवाहों व अन्य लोगों के बयान विवेचक द्वारा एक सौ इकसठ सीआरपीसी में दर्ज किए जाते हैं। साथ ही अभियुक्त का और कभी-कभी गवाहों का भी एक सौ चौंसठ सीआरपीसी में बयान कराया जाता है। एक सौ इकसठ और एक सौ चौंसठ सीआरपीसी का बयान क्या है और कैसे दर्ज किया जाता है, इस पर हम चर्चा करेंगे। एक सौ इकसठ सीआरपीसी का बयान कोई पुलिस अधिकारी जो सीआरपीसी के अधीन विवेचना कर रहा है, मामले के तथ्यों और परिस्थितियों के से परिचित किसी व्यक्ति की मौखिक परीक्षा कर सकता है। एक सौ चौंसठ सीआरपीसी का बयान क्या है? इस धारा में अभियुक्त की संस्वीकृति तथा गवाहों के कथन मजिस्ट्रेट द्वारा दर्ज किए जाते हैं। एक सौ चौंसठ सीआरपीसी का बयान कब और किसके द्वारा दर्ज किया जा सकता है? कोई महानगर मजिस्ट्रेट या न्यायिक मजिस्ट्रेट, चाहे उसे मामले में अधिकारिता हो या ना हो, अन्वेषण के दौरान जाँच या विचारण प्रारंभ होने से पूर्व किसी समय की गई संस्वीकृति या कथन को अभिलिखित कर सकता है। एक सौ चौंसठ सब सेक्शन वन सीआरपीसी के अधीन की गई संस्वीकृति या कथन किसी अपराध के अभियुक्त के अधिवक्ता की उपस्थिति में श्रव्य, दृश्य या इलेक्ट्रॉनिक साधन के द्वारा भी अभिलिखित की जा सकेगी। मजिस्ट्रेट किसी ऐसी संस्तुति को लिखने से पूर्व संस्वीकृति करने वाले व्यक्ति को समझाएगा कि वह ऐसी संस्वीकृति करने के लिए आबद्ध नहीं है और यदि वह उसे करेगा तो उसके विरुद्ध साक्ष्य में उपयोग में लाई जा सकती है। और मजिस्ट्रेट उसे तब तक नहीं लिखेगा जब तक उसे करने वाले व्यक्ति से प्रश्न करने पर यह विश्वास करने का कारण न हो कि वह स्वेच्छा से की जा रही है। संस्वीकृति करने से पूर्व यदि मजिस्ट्रेट के समक्ष हाजिर होने वाला व्यक्ति यह कहता है कि वह संस्वीकृति नहीं करना चाहता है तो उस व्यक्ति को पुलिस अभिरक्षा में देने का आदेश नहीं किया जाएगा।
ऐसी संस्वीकृति में किसी अभियुक्त व्यक्ति की परीक्षा करने में धारा दो सौ इक्यासी सीआरपीसी में उपबंधित रीत से अभिलिखित की जाएगी और संस्वीकृति करने वाले व्यक्ति द्वारा उस पर हस्ताक्षर किए जाएँगे और मजिस्ट्रेट ऐसे अभिलेख नीचे निम्नलिखित भाव का ज्ञापन लिखेगा। जैसे मैंने अभियुक्त का नाम लिख करके अभियुक्त को समझा दिया है कि वह संस्वीकृति करने के लिए आबद्ध नहीं है और यदि वह ऐसा करता है तो कोई संस्वीकृति जो वह करेगा उसके विरुद्ध साक्ष्य में उपयोग में लाई जा सकती है। और मुझे विश्वास है कि यह संस्वीकृति स्वेच्छा से की गई है। यह मेरी उपस्थिति में मेरे सुनने में लिखी गई है और जिस व्यक्ति ने यह संस्वीकृति की है उसको पढ़कर सुना दी गई है और उसने उसका सही होना स्वीकार किया है और उसके द्वारा किए गए कथन का पूरा सही वृत्तांत इसमें है। तत्पश्चात मजिस्ट्रेट के हस्ताक्षर होंगे। दोस्तों, धारा एक क सीआरपीसी ये अमेंडमेंट हुआ था। इसमें बलात्कार की पीड़ित महिला के डॉक्टरी परीक्षण के बारे में प्रावधान है, जिसका पूर्ण विवरण हम बलात्कार के SOP में बनाए हुए हैं। इसके संबंध में जानकारी हेतु बलात्कार की विवेचना की SOP का अवलोकन किया जा सकता है। अब प्रश्न उठता है कि विवेचक गवाहों का बयान कैसे दर्ज करेगा केस डायरी में। उसके लिए दोस्तों, विवेचक को समझने के लिए, जानकारी के लिए काल्पनिक रूप से एक बयान लिख करके आपके सामने प्रस्तुत किया जा रहा है कि उसमें नाम, पता, गांव, उसका थाना, जिला, शिक्षा, उम्र, फ़ोन नंबर आदि सभी पहले दर्ज करेंगे। तत्पश्चात पूछने पर जो बता रहे हैं वादी व गवाह, उसको विस्तृत रूप से लिखेंगे। जिस बिंदु पर गवाह या वादी नहीं बता पा रहे हैं या उनसे छूट जा रहा है, उस पर प्रश्न विवेचक द्वारा किया जा सकता है और इस तरह से केस डायरी में उनके बयान दर्ज करेंगे। ध्यान रखेंगे कि एक सौ इकसठ सीआरपीसी का बयान दर्ज करने पर उनका हस्ताक्षर नहीं कराएँगे। एक सौ इकसठ सीआरपीसी व एक सौ चौंसठ सीआरपीसी में अंतर क्या है? एक सौ इकसठ सीआरपीसी विवेचक द्वारा दर्ज किया जाता है एक सौ चौंसठ सीआरपीसी के तहत बयान महानगर मजिस्ट्रेट अथवा न्यायिक मजिस्ट्रेट द्वारा बयान दर्ज किया जाता है। एक सौ इकसठ सीआरपीसी में बयानकर्ता से हस्ताक्षर नहीं कराया जाता है, जबकि एक सौ चौंसठ सीआरपीसी में बयानकर्ता का हस्ताक्षर कराया जाता है। साक्ष्य के रूप में एक सौ इकसठ सीआरपीसी उपयोग में नहीं लाया जा सकता है, धारा साक्ष्य अधिनियम के तथ्यों को छोड़कर, जबकि एक सौ चौंसठ सीआरपीसी के बयान को साक्ष्य के रूप में उपयोग में लाया जा सकता है। चश्मदीद साक्षी, परिस्थितिजन्य साक्षी आदि का कथन लेखबद्ध करना। विवेचक को चक्षुदर्शी साक्षियों, मोटिव के साक्षियों और परिस्थितिजन्य साक्षियों की तलाश कर उनके कथन घटना के संबंध में अंकित करने चाहिए। गवाहों के बयान में लाभकारी बात को नोट करना चाहिए। यदि कोई बात गवाह न बता पा रहा हो तो तो प्रश्न करके पूछ लेना चाहिए। घटना से जुड़े व्यक्तियों का सीडीआर, बीटीएस प्राप्त करना, यह आज के समय में बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु है। घटना से संबंधित व्यक्तियों के मोबाइल नंबर को प्राप्त कर उनका सीडीआर कम से कम छः माह का प्राप्त कर विभिन्न दृष्टिकोण से एनालिसिस कर पूछताछ के समय सीडीआर का उपयोग करना, साथ ही घटनास्थल के तथा घटनास्थल की तरफ आने जाने वाले सभी रास्तों का टावर सीडीआर प्राप्त कर अभियुक्तों के आने जाने तथा उपस्थिति व गिरफ्तारी के संबंध में उपयोग करना चाहिए। सीडीआर का यहाँ नमूना आपके सामने दिया गया है, इससे आप सभी लोग भिज्ञ होंगे। अभियुक्तों की गिरफ्तारी हेतु मुखबिर लगाना तथा गिरफ्तारी हेतु फोन नंबरों को समानांतर लाइन पर सुनकर गिरफ्तारी का प्रयास करना। विवेचक को अपराध से संबंधित अभियुक्तों की गिरफ्तारी हेतु तुरंत प्रयास करने चाहिए। यदि अभियुक्त फरार हो तो उनका विवरण कंट्रोल रूम को देना चाहिए, जिससे अभियुक्तों की खोज व्यापक स्तर पर कराई जा सके। अभियुक्त की गिरफ्तारी हेतु समानांतर लाइन पर महत्वपूर्ण नंबरों को सुनना भी काफी लाभदायक होता है। अभियुक्त की गिरफ्तारी जल्दी होने से कुछ महत्वपूर्ण साक्ष्य प्राप्त हो जाते हैं। मोटिव को सत्यापित करना। डकैती एक गंभीर प्रकृति का अपराध है, जिसके अभियोजन में मोटिव का काफी महत्व है। विवेचक को चाहिए कि डकैती के कारण के संबंध में भी साक्ष्य का संकलन कर केस डायरी में अंकित करें। जैसे यदि पेशेवर डकैतों के द्वारा डकैती हुई है तो संभव है कि डकैतों के विरुद्ध पूर्व आपराधिक इतिहास का रिकॉर्ड उपलब्ध हो जाए, जिसे केस डायरी में लगाना चाहिए, जो अभियुक्त की मानसिकता तथा इरादा प्रमाणित करती है। यदि डकैती व हत्या अन्य कारण से होती है तो कारण दौरान विवेचना विवेचक द्वारा अवश्य ही प्रमाणित होना चाहिए तथा केस डायरी में उसका उल्लेख होना चाहिए।
मेडिकल रिपोर्ट। यदि घटना में कोई व्यक्ति घायल है तो उसका इलाज, चिकित्सकीय परीक्षण तथा आवश्यकता अनुसार एक्सरे, अल्ट्रासाउंड आदि कराना चाहिए तथा रिपोर्ट का उल्लेख केस डायरी में करते हुए चिकित्सक से विस्तृत चोटों के प्रकार, समय व किस प्रकार के हथियार से चोटें आई हैं, पूछताछ कर केस डायरी में दर्ज करना चाहिए। मूल पंचायतनामा, पोस्टमार्टम रिपोर्ट का अवलोकन तथा पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर का पोस्टमार्टम के सभी बिंदुओं पर स्पष्ट कथन अंकित करना चाहिए। शव के पोस्टमार्टम के बाद मूल पंचायतनामा तथा पोस्टमार्टम रिपोर्ट का गहराई से अवलोकन करना चाहिए विवेचक को तथा पोस्टमार्टम रिपोर्ट में अंकित सभी बिंदुओं, विशेषकर एंटीमार्टम इंजरी, मृत्यु के कारण, आंतरिक अंगों की स्थिति के संबंध में पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर से विस्तृत पूछताछ कर कथन केस डायरी में अंकित करना चाहिए। यदि डॉक्टर द्वारा बिसरा सुरक्षित किया गया हो किसी मामले में तो बिसरा परीक्षण हेतु तुरंत भेज देना चाहिए। माल परीक्षण हेतु एफएसएल भेजे जाने हेतु प्रक्रिया। विधि विज्ञान प्रयोगशाला में परीक्षण हेतु जो प्रदर्श माल विवेचक द्वारा जाँच हेतु भेजे जाते हैं, उनके संबंध में निम्न प्रश्न अवश्य पूछना चाहिए। जैसे घटनास्थल पर प्राप्त कोई खोखा कारतूस है तो वह खोखा कारतूस तथा मृतक के शरीर से प्राप्त बुलेट क्या एक ही कारतूस के हैं? अभियुक्त के निशानदेही पर बरामद आग्नेयास्त्र से ही घटनास्थल पर प्राप्त खोखा कारतूस को फायर किया गया था। घटनास्थल पर प्राप्त खूनालूद मिट्टी तथा मृतक के शरीर से प्राप्त पहने हुए खूनालूद वस्त्र पर मानव रक्त है अथवा नहीं? यदि मानव रक्त है तो क्या एक ही ग्रुप का है? मृतक के शरीर से प्राप्त पहने हुए खूनालूद वस्त्र पर बने छिद्र पर बारूद के कण मौजूद हैं अथवा नहीं? अभियुक्त से पूछताछ में वैज्ञानिक साधनों का प्रयोग अवश्य किया जाए। वर्तमान समय में अभियुक्तों व संदिग्ध लोगों से पूछताछ करने में वैज्ञानिक साधनों का प्रयोग किया जा रहा है। इनके द्वारा परीक्षण करके यह पता लग सकता है कि अभियुक्त या संदिग्ध सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है। ये साधन इस प्रकार हैं, जैसे पॉलीग्राफ टेस्ट, झूठ बोलने का पता लगाना। पॉलीग्राफ एक वैज्ञानिक तकनीक है। इस टेस्ट में संदिग्ध अभियुक्त से पूछताछ के समय शारीरिक परिवर्तनों के आधार पर सच झूठ बोलने का पता लगाया जाता है। यह सुविधा केंद्रीय विधि विज्ञान प्रयोगशाला नई दिल्ली में उपलब्ध है, जहां पॉलीग्राफ के लिए निम्न प्रक्रिया अपनाई जाती है।
जैसे विवेचक अपराध का संक्षेप में वह बिंदु उपलब्ध कराता है, जिस पर अभियुक्त संदिग्ध व्यक्ति से स्पष्टीकरण लेना है। विशेषज्ञ उसके आधार पर प्रश्नावली तैयार करता है। परीक्षण के पूर्व विशेषज्ञ अभियुक्त को बताता है कि वह चाहे तो इस टेस्ट से इनकार कर सकता है। फोरेंसिक एकास्टिक टेस्ट, इसमें अभियुक्त की आवाज़ की पहचान होती है। जब कभी अभियुक्त की आवाज़ किसी तरह से रिकॉर्ड हो जाए, ऐसा विशेषकर अपहरण व एक्सटार्शन के मामले, धमकी, अश्लील उत्पीड़न आदि में होता है। ऐसे मामलों में फ़ोन का उपयोग बढ़ रहा है। ऐसे मामलों में साउंड स्पेक्ट्रोग्राफ का प्रयोग कर बोलने वाले की पहचान नमूने से मिलान कर किया जा सकता है। यह सुविधा केंद्रीय विधि विज्ञान प्रयोगशाला नई दिल्ली में उपलब्ध है तथा वर्तमान में यह विधि विज्ञान प्रयोगशाला महानगर लखनऊ में भी उपलब्ध हो गई है। तीसरा है brain mapping test. Doctor Lawrence Forwell नामक अमेरिकी मस्तिष्क विशेषज्ञ ने ब्रेन फ़िल्म प्रिंटिंग नामक एक प्रक्रिया विकसित की है। अभियुक्त को इस प्रक्रिया में एक हेलमेट जैसा उपकरण पहनाया जाता है, जिसमें ईसीजी के 16 तार जुड़े होते हैं। संबंधित व्यक्ति के मस्तिष्क के विभिन्न हिस्सों में न्यूरॉन की गतिविधि स्क्रीन पर देखी जाती है, जिससे मालूम हो जाता है कि अभियुक्त सही बोल रहा है अथवा नहीं। नार्को टेस्ट, यह नार्को टेस्ट यह एक मनोवैज्ञानिक चिकित्सकीय प्रणाली है। इसमें एनेस्थीसिया के डॉक्टर व एक मनोवैज्ञानिक की आवश्यकता होती है। अभियुक्त के नस में सोडियम पेंटाथाल व एनिटाल नामक दवा का इंजेक्शन देकर उसे अर्ध सुषुप्तावस्था में किया जाता है। तत्पश्चात अभियुक्त से पूछताछ की जाती है। यह प्रक्रिया अत्यंत कुख्यात एवं राष्ट्र विरोधी अपराधियों के विरुद्ध ही प्रयोग में लाया जा सकता है। बहुत ही हीनियस मामले में इसका उपयोग हो सकता है, क्योंकि यह विधिक दृष्टिकोण से मौलिक अधिकार के विपरीत है। दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण है डीएनए टेस्ट। इसका रिजल्ट 100 प्रतिशत सही है। अभियुक्त की डीएनए फिंगरप्रिंटिंग अत्याधुनिक तकनीक है। इसकी सहायता से पितृत्व सिद्ध करने, हत्या हत्या सहित डकैती, बलात्कार व अन्य मामलों में सही अपराधियों तक पहुँचा जा सकता है। पहुँचा जा सकता है क्योंकि हर व्यक्ति के डीएनए का अलग सीक्वेंस होता है।
अभियुक्त की गिरफ्तारी, गैरहाजिरी के संबंध में कार्रवाई। अभियुक्त जब गिरफ्तार हो जाता है तो उसकी गिरफ्तारी में किन किन बिंदुओं को ध्यान देना है। अभियुक्त की गिरफ्तारी के समय माननीय उच्चतम न्यायालय के निर्णय डी के बसु बनाम स्टेट ऑफ बंगाल रिट याचिका क्रिमिनल संख्या पाँच सौ उनतालीस बटे छियासी निर्णित दिनांक अट्ठारह बारह उन्नीस सौ छियानवे में गिरफ्तारी के संबंध में निर्देश दिए गए हैं, जिनका पालन अवश्य करना चाहिए। अवलोकनार्थ ये निर्देश आपके सामने हैं। जैसे पुलिसकर्मी जो गिरफ्तारी करते हैं तथा गिरफ्तार व्यक्ति से पूछताछ करते हैं, उन्हें शुद्ध, स्पष्टदर्शी व साफ पहचान की नाम पट्टिका धारण करनी चाहिए। वर्दी के साथ उनके पद के बैज अवश्य हों। उन सभी पुलिसकर्मियों का जो गिरफ्तार व्यक्ति से पूछताछ करते हैं, विवरण एक रजिस्टर में अंकित किया जाना चाहिए। व्यक्ति की गिरफ्तारी के समय पुलिस अधिकारी एक फर्द तैयार करेगा, जिसे कम से कम एक व्यक्ति द्वारा प्रमाणित किया जाएगा, जो या तो अभियुक्त के परिवार का सदस्य हो अथवा उस क्षेत्र का सम्मानित व्यक्ति हो जहां पर गिरफ्तारी की गई। इस फर्द पर अभियुक्त द्वारा भी प्रतिहस्ताक्षर कराया जाएगा तथा इस पर गिरफ्तारी का समय व दिनांक भी अंकित होना चाहिए। जो व्यक्ति गिरफ्तार किया गया है अथवा निरुद्ध किया गया है या किसी थाने की अभिरक्षा में पूछताछ केंद्र पर है या लाकअप अथवा हवालात में है, को यह अधिकार होगा कि उसके किसी मित्र, रिश्तेदार अथवा ऐसे व्यक्ति को जो उसे भली भांति परिचित हो और उसका हितैषी हो, को जितना शीघ्र संभव हो साध्य साधन से सूचना भेजी जाएगी और जिसमें स्पष्ट रूप से बताया जाएगा कि अमुक व्यक्ति गिरफ्तार किया गया है और अमुक स्थान पर निरुद्ध किया गया है। यह प्रतिबंध ऐसे मामलों पर लागू नहीं होगा जिनमें गिरफ्तारी के मेमो पर गिरफ्तारी किए गए व्यक्ति के मित्र अथवा उसके संबंधी के हस्ताक्षर कराए गए हों। यदि गिरफ्तार किए गए व्यक्ति के मित्र अथवा रिश्तेदार जिले या कस्बे के बाहर के रहने वाले हैं तो उन्हें जिले की लीगल एड ऑर्गेनाइजेशन एवं संबंधित थाने द्वारा वायरलेस टेलीग्राम के जरिए सूचना, गिरफ्तारी का समय एवं स्थान अंकित करते हुए 6 से 12 घंटे के अंदर अवश्य दे दी जाएगी। जैसे ही कोई व्यक्ति गिरफ्तार होता है, पुलिस का यह दायित्व तो होगा कि वह उसे अपने इस अधिकार से अवगत करा दे कि वह अपनी गिरफ्तारी एवं अवरुद्धि के संबंध में किसी को सूचना दे सकता है। इस तरह से दोस्तों ये पूरा विवरण आपकी जानकारी के लिए आपके सामने प्रस्तुत है। इसकी प्रति सभी थानों पर भेजी जा चुकी है, सबकी जानकारी में है, इसका पालन अवश्य कर लेना चाहिए।
जब कोई अभियुक्त अपराध के संबंध में गिरफ्तार होता है तो विवेचक द्वारा उससे निम्न बिंदुओं पर अवश्य पूछताछ की जाए, जैसे अभियुक्त का नाम, उपनाम, पता, व्यवसाय, शिक्षा, उम्र तथा उसका फोन नंबर। अभियुक्त द्वारा घटना करने का कारण पूछा जाए। अभियुक्त के साथियों के नाम पते, सभी रिश्तेदारों के भी नाम पते तथा मोबाइल नंबर पूछे जाएं। अभियुक्त से अवैध शस्त्रों के बारे में पूछताछ की जाए। अभियुक्त द्वारा बताई गई बातों की सच्चाई जानने हेतु पूछताछ के दौरान सीडीआर का सहारा अवश्य लिया जाए। अभियुक्त का कथन केस डायरी में अंकित किया जाए। अभियुक्त से चोरी लूटी हुई संपत्ति के बारे में विस्तृत रूप से अवश्य पूछताछ किया जाए। अभियुक्त के कब्जे से प्राप्त मोबाइल फोन को नियमानुसार कब्जा पुलिस में लेकर उसके संबंध में भी अभियुक्त से पूछताछ करना चाहिए तथा उक्त मोबाइल फोन में लगे सिम का सीडीआर तथा आईएमईआई रन कराकर एनालिसिस करना चाहिए। कार्रवाई शिनाख्त। दोस्तों, यह अत्यंत ही महत्वपूर्ण साक्ष्य है। डकैती के मामले में प्रायः बनाम अज्ञात मुकदमा दर्ज होता है। ऐसे मामले में अभियुक्तों की अगर कार्रवाई शिनाख्त तथा उनसे बरामद माल के कार्रवाई शिनाख्त नहीं कराया जाता है विवेचक द्वारा, तो अभियुक्तों को लाभ मिलेगा तथा अभियोजन कमजोर हो जाएगा। जहां कार्रवाई शिनाख्त करानी है वहां पुलिस को पुलिस रेगुलेशन के प्रस्तर 116 के अनुसार उस व्यक्ति को वापर्दा रखा जाएगा तथा विवेचक को शुरू से ही यह सावधानी बरतनी होगी कि गवाह अभियुक्त के चेहरे को ना देख सके और अभियुक्त को यह चेतावनी दी जाती है कि वह अपने चेहरे को छिपा कर रखेगा। विवेचना में कब्जे में लिए गए सामान जैसे आला कत्ल, वाहन, फोन, रुपया आदि जो हम अभियुक्त से बरामद करते हैं कि फर्द तैयार करना। विवेचक यदि किसी अभियुक्त से या उसके घर से या घटनास्थल से अपराध से संबंधित कोई वस्तु कब्जे में लेता है तो उसकी एक फर्द स्वतंत्र गवाहों के समक्ष लिखी जानी चाहिए, जिस पर गवाहों के व अभियुक्त के हस्ताक्षर बनवाए जाने चाहिए। इस फर्द की एक प्रति अभियुक्त को दी जानी चाहिए और फर्द प्राप्ति के हस्ताक्षर फर्द पर पुनः बनवाए जाने चाहिए। फर्द पर विवेचक के हस्ताक्षर आवश्यक हैं। आत्मसमर्पण की स्थिति में चौदह दिवस के अंदर पुलिस कस्टडी रिमांड की कार्रवाई करना। यदि कोई अभियुक्त विशेषकर डकैती के मामले में माननीय न्यायालय के समक्ष आत्मसमर्पण कर न्यायिक अभिरक्षा में है तो अभियुक्त का बयान माननीय न्यायालय की अनुमति से दर्ज कर आवश्यकता अनुसार प्रथम रिमांड चौदह दिवस के पूर्व ही पुलिस अभिरक्षा रिमांड की मांग माननीय न्यायालय से कर लेनी चाहिए।
अपराध स्वीकार करने वाले अभियुक्तों का बयान लेखबद्ध करना तथा धारा 27 साक्ष्य अधिनियम के तहत बरामदगी करना। यद्यप धारा 25 साक्ष्य अधिनियम के अनुसार अभियुक्त द्वारा पुलिस के समक्ष अपराध को स्वीकार करने की बात न्यायालय में मान्य नहीं है, परंतु धारा 27 साक्ष्य अधिनियम के अनुसार अभियुक्त का पुलिस के समक्ष स्वीकार किए गए कथन का उतना भाग न्यायालय में उसके विरुद्ध सिद्ध किया जा सकता है, जितना भाग किसी अपराध संबंधित तथ्य की खोज करने में सहायक रहा है। जैसे अभियुक्त के जुर्म स्वीकारोक्ति के बाद अभियुक्त के निशानदेही पर अभियुक्त द्वारा घटना स्थल में, घटना में प्रयुक्त आला कत्ल की बरामदगी कराना, लूटी गई संपत्ति की बरामदगी कराना, धारा 27 साक्ष्य अधिनियम के तहत मज़बूत साक्ष्य है। बरामदगी के समय वीडियो रिकॉर्डिंग कर डीवीडी बनाकर केस डायरी के साथ संलग्न करना लाभदायक होता है। गिरफ़्तार अभियुक्त अथवा पीसीआर पर लिए गए अभियुक्त के निशानदेही पर यदि घटना से संबंधित किसी वस्तु की बरामदगी होती है तो उसे अभियुक्त के साथ माननीय न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करना चाहिए। बरामदगी स्थल का नक्शा नजरी अवश्य बनाना चाहिए तथा वहाँ के आसपास के लोगों के भी बयानात दर्ज करने चाहिए। अभियुक्त का डॉक्टरी परीक्षण कराना। गिरफ़्तार अभियुक्त अथवा पीसीआर पर लिए गए अभियुक्त को माननीय न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करने से पूर्व चिकित्सकीय परीक्षण अवश्य कराना चाहिए। अभियुक्त की फोटोग्राफी कराना। अभियुक्त की फोटोग्राफी कराकर एसआर फ़ाइल आपराधिक इतिहास रजिस्टर, दस साल रजिस्टर में रखना चाहिए। अभियुक्त का रिमांड। धारा एक सौ सड़सठ व धारा 309 सीआरपीसी के तहत रिमांड की कार्रवाई होती है। जब कोई अभियुक्त गिरफ़्तार किया जाता है तथा उसके विरुद्ध साक्ष्य पाया जाता है तथा यह प्रतीत होता है कि धारा सत्तावन सीआरपीसी के द्वारा नियत 24 घंटे के अंदर विवेचना पूर्ण नहीं हो सकती है, तब थानाध्यक्ष अथवा विवेचक अभियुक्त को धारा एक सौ सड़सठ सीआरपीसी के तहत निकटतम न्यायिक मजिस्ट्रेट के समक्ष केस डायरी के साथ प्रस्तुत करेगा। जमानत का विरोध करना। विवेचक का यह प्रमुख कर्तव्य है कि जो अभियुक्त न्यायिक अभिरक्षा में है तथा जमानत पर छूटने हेतु माननीय न्यायालय के समक्ष जमानत प्रार्थना पत्र प्रस्तुत किया है, उसका सार्थक व विधिक तरीके से विरोध करे। अभियुक्त के जमानत प्रार्थना पत्र के विरोध के समय विवेचक को चाहिए कि वह अपराध के संबंध में उपलब्ध साक्ष्य को माननीय न्यायालय के समक्ष विधिक रूप से प्रस्तुत करें। साथ ही अभियुक्त के आचरण, मानसिक प्रवृत्ति तथा आपराधिक इतिहास का पूर्ण विवरण माननीय न्यायालय के समक्ष रखकर न्यायालय को आश्वस्त करें कि अभियुक्त जमानत पर छूटने पर साक्ष्य तथा साक्षी को प्रभावित कर सकता है, जो अभियोजन तथा न्याय के हित में नहीं होगा।
ऐसा करने पर निश्चित रूप से अभियुक्त का जमानत प्रार्थना पत्र के निरस्त होने की प्रबल संभावना रहती है। अभियुक्त की गिरफ्तारी अथवा हाजिरी न होने की दशा में कार्रवाई। सबसे पहले एनबीडब्ल्यू की कार्रवाई। यदि विवेचक को विवेचना से अभियुक्त के विरुद्ध पर्याप्त साक्ष्य उपलब्ध है तथा अभियुक्त जानबूझकर गिरफ्तारी से बचने के उद्देश्य से फरार है तो यह तथ्य माननीय न्यायालय के समक्ष लाकर अभियुक्त की गिरफ्तारी हेतु गैर जमानती वारंट प्राप्त कर अभियुक्त की गिरफ्तारी करनी चाहिए। यदि अभियुक्त नहीं मिल रहा है, तब उसके विरुद्ध माननीय न्यायालय के समक्ष बयासी सीआरपीसी हेतु रिपोर्ट देनी चाहिए तथा माननीय न्यायालय द्वारा अभियुक्त के विरुद्ध जारी गैर जमानती वारंट के तामिला के प्रक्रम में जब अभियुक्त की गिरफ्तारी नहीं हो पाती है तथा अभियुक्त गिरफ्तारी से बचने हेतु जानबूझकर फरार हो जाता है तो गिरफ्तारी के प्रयासों तथा अभियुक्त के फरार होने के तथ्यों को माननीय न्यायालय के समक्ष विवेचक द्वारा प्रस्तुत किया जाता है, जिस पर माननीय न्यायालय द्वारा बयासी सीआरपीसी के तहत अभियुक्त के फरार होने की उद्घोषणा जारी किया जाता है, जिसका तामिला मुनादी कराते हुए नियमानुसार विवेचक द्वारा करना चाहिए तथा केस डायरी में अंकित करना चाहिए। तत्पश्चात भी यदि अभियुक्त नहीं पकड़ा जाता है या हाजिर नहीं होता है तो उसके विरुद्ध एक सौ चौहत्तर एक भारतीय दंड विधान का अभियोग पंजीकृत कराना चाहिए। उसके बाद एक सौ चौहत्तर ए के मुकदमे के पंजीकरण के पश्चात माननीय न्यायालय से अभियुक्त के विरुद्ध तिरासी सीआरपीसी की कार्रवाई करानी चाहिए। इसमें माननीय न्यायालय को अधिकार है कि धारा बयासी के अधीन उद्घोषणा जारी होने के पश्चात अभियुक्त की चल या अचल संपत्ति की कुर्की का आदेश दे सकता है। कुर्की होने के पश्चात भी यदि अभियुक्त न तो गिरफ्तार होता है और न ही निकट भविष्य में उसके न्यायालय में हाजिर होने की उम्मीद है तो ऐसी स्थिति में दो सौ निन्यानवे सीआरपीसी के तहत कार्रवाई की जाती है। तत्पश्चात आरोप पत्र। विवेचना में यदि अभियुक्त के विरुद्ध पर्याप्त साक्ष्य पाया गया है तो विवेचक द्वारा एक सौ तिहत्तर दंड प्रक्रिया संहिता के प्रावधानों के अनुसार मुकदमे को आरोप पत्र के द्वारा विचारण हेतु न्यायालय भेजता, भेजना है। आरोप पत्र में पूरी विवेचना का संक्षिप्त विवरण रहता है। विवेचक को आरोप पत्र तैयार करते समय कुछ बिंदुओं को ध्यान में रखना चाहिए, जैसे आरोप पत्र के सभी कॉलमों की पूर्ति की जाए और कोई कॉलम खाली न छोड़ा जाए। यदि कोई सूचना शून्य है तो उस कॉलम में यह बात स्पष्ट रूप से लिख दी जाए। जब तक धारा बयासी तिरासी सीआरपीसी की कार्रवाई किसी अभियुक्त के विरुद्ध न की गई हो, तब तक उसका चालान मफरूरी में न किया जाए। यदि कुछ अभियुक्त गिरफ्तार हुए हैं और कुछ गिरफ्तार नहीं हुए हैं तो धारा बयासी तिरासी सीआरपीसी की कार्रवाई हो जाने के बाद सभी के विरुद्ध आरोप पत्र दिया जाए। आरोप वाले कॉलम में प्रत्येक अभियुक्त के विरुद्ध आरोप को स्पष्ट रूप से लिखा जाए। यह स्पष्ट रूप से लिखा जाए कि अभियुक्त का चालान किस धारा में, किस धारा के अपराध में किया जा रहा है। यदि अध्याय 12 या 17 में उल्लिखित अपराधों में से किसी की विवेचना करते समय यह ज्ञात होता है कि अपराधी उसी प्रकार के अपराध में पूर्व में सजा पाया है तो धारा पचहत्तर भादवी में अधिक दंड देने की संस्तुति की जाए। गवाहों के नाम पते के सामने यह भी लिखा जाए कि कौन गवाह क्या साक्ष्य देगा। इससे सरकारी वकील या एपीओ को गवाहों को बुलाने में आसानी रहेगी, वह सभी गवाहों को नहीं बुलाना पड़ेगा। यदि आरोप पत्र वाला अपराध ऐसा है जिसमें किसी अधिकारी की पूर्व स्वीकृति की आवश्यकता है तो आरोप पत्र न्यायालय भेजने से पूर्व स्वीकृति प्राप्त कर ली जाए। यदि आरोप पत्र का अभियोग किसी मादक द्रव्य से संबंधित है तो मादक द्रव्य के परीक्षण के बाद ही आरोप पत्र दिया जाए। आरोप पत्र का नमूना आप लोगों के सामने इस तरह से प्रस्तुत किया जा रहा है। कंप्यूटर से कंप्यूटर से ये निकाला जाता है। सारे प्रोफार्मा में, सारे हेडिंग में ये इसकी फीडिंग होती है। अवलोकनार्थ आप लोगों के सामने आरोप पत्र का फॉर्मेट प्रस्तुत है। इसमें ध्यान रखने की बात है कि सभी कॉलम, सभी विवरण पूरी तरह से भरे गए हों। आरोप पत्र लगाने के पश्चात दो सौ निन्यानवे सीआरपीसी की कार्रवाई की जाती है। जब हम बयासी तिरासी की कार्रवाई पूरी कर लेते हैं, एक सौ चौहत्तर ए भारतीय दंड विधान के तहत अभियोग पंजीकृत करा लेते हैं, तब हम आरोप पत्र लगाते हैं। उसके बाद दो सौ निन्यानवे सीआरपीसी की कार्रवाई है। इसमें यदि यह साबित कर दिया जाता है कि अभियुक्त फरार हो गया है और उसके जल्द गिरफ्तार होने की कोई संभावना नहीं है, तो उस अपराध के लिए न्यायालय अभियोजन की ओर से पेश किए गए साक्षियों की अभियुक्त की अनुपस्थिति में परीक्षा कर सकता है और उसका अभिसाक्ष्य अभिलिखित कर सकता है और यह साक्ष्य उस अभियुक्त गिरफ्तार होने पर उस अपराध के विचारण में उसके विरुद्ध साक्ष्य में दिया जा सकता है। फाइनल रिपोर्ट या अंतिम रिपोर्ट। सीआरपीसी की धारा 173 के प्रावधान में ही पुलिस विवेचना के पश्चात निम्न कारणों से अंतिम रिपोर्ट प्रेषित करती है, जैसे अभियुक्तों का पता नहीं चला, गवाहों ने कार्रवाई शिनाख्त में अभियुक्तों को नहीं पहचाना या संपत्ति को नहीं पहचाना, साक्ष्य पर्याप्त नहीं है अथवा मुकदमा झूठा या गलत पाया गया, किसी अपराध के अभियोग में अंतिम रिपोर्ट लगाने से पूर्व विवेचक को यह सुनिश्चित कर लेना चाहिए कि विवेचना में किसी गवाह का बयान लिखने से न छूट गया हो। अंतिम रिपोर्ट लगाने के बाद अभियुक्त के पकड़े जाने या माल बरामद होने पर अग्रिम विवेचना एक सौ तिहत्तर आठ सीआरपीसी के तहत शुरू की जा सकती है। यदि अभियोग झूठा पाया गया तो धारा एक सौ बयासी, दो सौ ग्यारह भारतीय दंड विधान की कार्रवाई अलग से की जाए। वादी को अंतिम रिपोर्ट लगाने के बाद सूचित किया जाए। न्यायालय अंतिम रिपोर्ट स्वीकार कर सकता है, परंतु इससे पूर्व वादी को न्यायालय में बुलाकर सुना जाता है। न्यायालय अंतिम रिपोर्ट पर विचारण भी कर सकता है। अंतिम रिपोर्ट का नमूना आप लोगों के सामने अवलोकनार्थ प्रस्तुत है। इसके भी सभी कॉलमों की फीलिंग होनी चाहिए। धन्यवाद दोस्तों।